Hello and welcome to RLR Action Network. मैं हूँ आपका दोस्त और आज की इस amazing वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि Excel के अंदर active cell के row और column को automatically कैसे highlight किया जाता है ताकि आपका जो data है वो बहुत ही खूपसूरत तरीके से आपको नज़र आए बेसिकली क्या होता है कि जब हम Excel के अंदर काम कर रहे होते हैं और हमारे पास बहुत सारा data होता है तो हम किसी एक cell के data के row और column को check करना चाहते हैं या देखना चाहते हैं तो ऐसी condition में हमें बहुत problem होती है समझने में लेकिन अगर आप इसके row और column को highlight कर देते हैं किसी color से तो वो एक visual way में दिखता है और आपका data जो है बहुत ही खुपसूरत तरीके से नज़र आता है जिससे आप data का analyze कर सकते हैं और आप अपनी report को और भी बहतर बना सकते हैं तो उसी के तरीके से मैंने आपके लिए एक example लेका रहा हूँ जिसमें आप सीखेंगे कि आपकी इस तरीके से अपने active row और column को कैसे highlight कर सकते हैं जैसे अगर आप देखें तो मैंने यहाँ पर एक छोटा सा data लिया हुआ है जिसमें मैंने मेरे दोस्तों का नाम लिखा हुआ है उन्होंने जनवरी से लेकर December तक कितनी sale की हुई है उसके इसाब से मेरा एक छोटा सा data है और इस data के अंदर अगर मैं कहीं पर भी click करता हूँ देख रहे हैं कहीं पर भी click करता हूँ तो automatically जो उसका row और column number होता है वो color से highlight हो जाता है ज़रूरी नहीं है आप mouse से click करेंगे अगर आप keyboard के बटन से भी उपर नीचे या दायबाय करेंगे तो भी जो आपका data होता है उसका row और column number automatically highlight हो जाता है बहुत ही खुपसूरत तरी formula थोड़ी सी conditional formatting और एक चोटा सा VBA code यूज किया हुआ है जिसको मैं आपको आज इस video के अंदर यूज करना सिखाऊंगा तो चलिए चलते हैं यूज करना सीखते हैं इसके लिए मैंने जो data यहाँ पर यूज किया है वही data manager है अपनी एक sheet 2 के उपर भी यूज किया हुआ है ठीक है और इस data के ऊपर चलिए हम conditional formatting अपलाई करना सीखते हैं तो सबसे पहले जो है हम एक cell formula के बारे में जानते है cell formula जिसको मैंने last अपनी वीडियो के अंदर बताया था बहुत detail में वो अपने अंदर खुबसुरत 12 feature को छिपा के रखता है जिसके एक-एक feature को हमने last वीड और क्याते हैं cell में अगर column is equal to होता है columns के तो उसका column जो है highlight कर दो या फिर अगर cell बराबर होता है row के तो उसके row को highlight कर दो सबसे simple सा एक छोड़ा सा formula कि अगर हम कोई formula लगाते हैं और उसका column highlight column बराबर होता है column के तो उसके column को highlight कर दो अगर row बराबर होती है row के तो row को highlight कर दो तो इसके लिए मैंने क्या किया एक छोड़ा सा formula त्यार कर दिया और उसके बाद मैंने enter किया उसके बाद मैं क्या करू जितने data के ऊपर मैं conditional formatting apply करना चाहता हूँ, इसके बाद मैं home के ऊपर click करूँगा, conditional formatting के ऊपर click करूँगा और यहां से new rules को select करूँगा, new rules को select करने के बाद सबसे last में जाऊँगा और यहां पर click करूँगा use a formula to determine which sells to a format, और इसको select करने के बाद मैं क्या करूँगा, यहां प अपने data को जिस भी color से highlight करना चाहता हूं, उसके लिए क्या करूँगा, मैं color choose करूँगा, और उसके लिए मैं format के उपर click करूँगा, fill tab के उपर click करूँगा, और जो भी मैं color choose करना चाहता हूं, मैं वो color choose करूँगा, अगर आप यहां से select करेंगे, तो आप simple color choose कर सकते हैं, but I believe in 3D effects, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहां से two colors को choose करूँगा, यहां से जो भी color मैं select करना चाहता हूं, पहला color यहां से, दूसरा color यहां से, और यह आपके dimensions के type हैं, जैसा भी आप use करना चाहें कर सकते हैं, मैं यह select करता हूं, ok करता हूं, ok करता हूं, और ok करता हू देख रहां, जैसे मैंने select किया, तो जो इसका row और column number है, वो automatically highlight हो चुका है, अब अगर मैं कहीं पर भी click करूँगा, तो देखें कि कि आप यह automatically highlight नहीं होगा, क्योंकि जो cell formula होता है, वो recalculations के उपर काम करता है, इसका मतलब कि अगर आप इसके अंदर कहीं पर click करते हैं, तो अपनी sheet के उपर जो formula आपने implement किया, उसको recalculate करने के लिए आपको F9 button press करना पड़ेगा, तब जाकर यह formula recalculate होगा, और आपका जो data है, वो उसका row और column number highlight होगा, देखें आप, अगर मैं कहीं पर भी click करूँगा, और उसके बाद जब तक मैं F9 button नहीं प्रेस तब तक जो उसका row और column number है, वो highlight नहीं होगा, क्योंकि इसका जो formula है, वो recalculate नहीं हो पा रहा है, जैसे, यहाँ पर भी देख सकते हैं, तो मैं चाहता हूँ कि मेरा यह data है, उसकी हिसाब से अगर मैं कहीं पर भी click करूँ तो अपने आप formula recalculate हो, और जो row और column है, वो automatically highlight हो जाए, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, एक छोटा सा एक line का VBA code लिखूँगा, उसके लिए मैं क्या करूँगा, जिस sheet के उपर मेरा data है, उस sheet के उपर right click करूँगा, और यहाँ से view code के उपर जाएंगा, यह आपके सामने एक sheet खुल कर आ जाएगी, यहाँ से मैं क्य application.calculate, इतना करने के बाद मैं क्या करूँगा, मेरा code हो गया, तयार, और code को मैं कर दूँगा, close, इसके बाद मैं जहाँ पर भी click करूँगा, देख रहाँ, row और column automatically highlight होगा, यह देखिए, मैं जहाँ पर भी जा रहा हूँ, उसका row और column number automatically highlight होता जा रहा है, बड़ी खूप देते हैं, और वो यह होता है, कि इसके अंदर आप अपने data को copy paste नहीं कर सकते हैं, जैसे माल लीजे मैंने 45 को select किया है, मैं इसको copy करता हूँ, control C से, और अगर कहीं पर भी इसको paste करने के लिए click करूँगा, तो देखेंगे आप कि वो paste नहीं होगा, बलकि उसका row और column number automatically highlight ह जाएगा, यह VBA code लगाने में इसके एक छोटी सी problem है, तो चलिए इस problem को दूर करते हैं, और उसके लिए क्या करते हैं, दुबारा से view code के उपर click करते हैं, और अपने उस VBA code वाले paste पर आ जाते हैं, और उसके बाद इस code को चलाने से पहले एक छोटा सा और code लिखते हैं, क कि if application.cutCopyMode is equal to false, then if end, इसका मतलब क्या हुआ है, कि अगर cutCopy आप करते हैं, और copy नहीं होता है, तो उसके बाद क्या करें, यह application.calculation को use करें, और end की तरह इसको complete करते हैं, मतलब कि अगर आप cutCopy की command चलाएं, तो वो cutCopy की command चले भी, और उसके साथ ही recalculation होते ही, आपका जो row और column number है, वो automatically highlight भी हो जाएं, और उसके बाद मैं करता हूँ इसको close, और अब देखते हैं ओके एक चोटा सा error आया है, देखते ही क्या error आया है, इस application.copy कि मोड मुझे यह यहां लिखना था यह लिखना है और इसके बाद कर देते हैं अब आप कोई भी डेटा कॉपी और पेस्ट कर सकते हैं करके देख लिए दुबारा कॉपी और पेस्ट तो अगर आप इन चीजों का ध्यान रखते हुए आप यह काम करेंगे तो आई होप कि आप अपने रिपोर्ट को और भी बहतर बना सकते हैं और आप अपने डेटा के र होगा कि कैसे हम अपने डेटा के रो और कॉलम को अटोमेटिक लिए हाइलाइट कर सकते हैं तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर ले क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए रो और कॉलम को हाइलाइट करने का एक बैतर और खुबसूरत एक्जामपल लेकर आऊंगा जो कि क्या करेगा कि आपके पूरे की पूरी शीट के ऊपर जो पूरी की पूरी जो शीट है उसक